और अब खबरें विस्तार से। पुणे में विमान में आई महिला चिकित्सक के बैग से साढ़े छह लाख रुपए के गहने चुराए जाने का मामला सामने आया है। इस प्रकरण से नागपुर के डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर विमानतल के अधिकारियों में हड़कंप मचा हुआ है।
धंतोली निवासी डॉक्टर अनुराधा अनिरुद्ध सांबरे अनिर्जा हॉस्पिटल में कार्यरत है। उनके भतीजे की पुणे में शादी थी। उसमें शामिल होने के लिए वह 16 नवंबर को पुणे में गई थी। वहां से सोमवार की शाम नागपुर के लिए रवाना हुई। अनुराधा शाम पाँच बजकर दस बजे इंडिगो की उड़ान से नागपुर पहुंची। उन्होंने पुणे विमानतल पर 6.55 लाख रुपए कीमत के सोने के गहनों से भरा पाउच सफारी बैग में रख दिया। वह बैग लगेज ड्रॉप से नागपुर पहुंचा। शाम के छह बजकर बीस मिनट पर नागपुर के विमानतल पर पहुंचने के बाद अनुराधा भाई की कार में सवार होकर घर पहुंची। घर में बैग खोलने पर उन्हें गहनों का पाउच नजर नहीं आया। अनुराधा ने विमानतल और इंडिगो से संपर्क किया। मंगलवार को सोनेगांव थाने पहुंचकर शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने चोरी का मामला दर्ज किया है। लगेज ड्रॉप के पहले सामान की स्कैनिंग होती है। पुलिस का संदेह है कि पुणे विमानतल पर ही गहनों की चोरी हुई है। अनुराधा ने बैग की चैन पर ताला लगाया था, वह भी लगा हुआ बताया जाता है।